नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Healthy Indian Kitchen में। आज आपके साथ एक ऐसा घरेलू नुस्खा शेयर कर रहे हैं जिसे अगर आप अपनी डाइट में शामिल कर लेते हैं तो कभी भी आपको डायबिटीज़ नहीं होगी, कभी भी मोटापा नहीं आएगा, कभी खून की कमी नहीं होगी, कभी भी जोड़ों में दर्द की दिक्कत नहीं होगी, कभी भी लीवर में या फिर किडनी में इन्फेक्शन नहीं होगा, पथरी नहीं बनेगी, आंतों में गंदगी जमा नहीं होगी, आँखों की रोशनी कमज़ोर नहीं होगी। मतलब मान के चलिए अगर आपको स्वस्थ रहना है, 100 साल तक निरोगी जीवन जीना है तो उसके लिए आप आज से ही इस घरेलू नुस्खे को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। आज की ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आज की इस जानकारी को सभी के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए आपको बताते हैं कि आपको इसे कैसे बनाना है। तो इस नुस्खे को बनाने के लिए जो सबसे पहली चीज़ आपको चाहिए वो है करेला। ये जब सीज़न में अवेलेबल हो तभी आपने इस्तेमाल करना है, अदरवाइज़ इसे इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो यहाँ पर करेला आपने लेना है। करेला जो है शरीर में इंसुलिन बढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है, साथ ही साथ ब्लड शुगर के, के जो स्तर है उसको कंट्रोल करने में काफ़ी मदद करता है। अगर आप इसे अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो इससे आपका खून साफ़ होता है और इसे पीने से आपके शरीर से सारे टॉक्सिन्स बाहर निकल जाते हैं। इसका इस्तेमाल करने से शरीर में आयरन की डिफिशिएंसी नहीं होती है और शरीर में खून की कमी भी नहीं होती है। जब कभी भी कोई कड़वी चीज़ आप अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो सबसे बड़ा फ़ायदा आपको इस चीज़ का ये मिलता है कि आपकी किडनी में, आपके लीवर में कहीं पर भी गंदगी जमा नहीं होती है। जब कोई भी कड़वी चीज़ आप खाते हैं ना तो ये सोच के खाया कीजिए कि इससे आपका लीवर क्लीन होता है। तो यहाँ पर आपने जो है करेला लेना है और बहुत आसानी से मार्केट में अवेलेबल होता है, तो इसे आपने इजीली ख़रीद लेना है। बहुत सस्ते में आपको एक करेला 2 दिन तक आपके काम कर जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आपने इसके स्टार्ट पॉइंट और एंड पॉइंट को कट कर लेना है और इसके बाद आप इसको आधे करेले को ही एक बार में यूज़ करेंगे। आधा करेला हम नेक्स्ट डे यूज़ करेंगे। और इसको गोल गोल पीसीस में काटने के बाद इसके बीज को रिमूव ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि पके हुए बीज को कंज्यूम करने में हमें बहुत परेशानी आती है। तो यहाँ पर अगली जो चीज़ आपने इस्तेमाल करनी है वो है गाजर। आप सभी जानते हैं कि हमारे स्किन के लिए, हमारी आंखों की रोशनी को बढ़ाने के लिए, शरीर में खून को बढ़ाने के लिए गाजर बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है। तो इसे अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कीजिएगा। गाजर चाहे रेड वाली हो जो सर्दियों में आती है या फिर गर्मियों में जो ये ऑरेंज वाली मिलती है ये हो, दोनों में से कोई सी भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं और ये हमेशा सीज़न में अवेलेबल रहती है, तो इसका इस्तेमाल ईजिली किया जा सकता है। गाजर में भरपूर मात्रा में ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो कि आपके शरीर से आंखों की कमज़ोरी को दूर करते हैं, वज़न को नियंत्रित रखते हैं, इम्यूनिटी आपकी बढ़ती है, ब्लड शुगर लेवल जो है वो कंट्रोल रहता है और त्वचा में आपकी निखार आता है। अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो शरीर में बिल्कुल भी खून की कमी नहीं होती। तो यहाँ पर आपने आधी गाजर का इस्तेमाल करना है। मैं ये सिर्फ एक व्यक्ति के लिए बना रही हूँ, अगर आपको जो है 2-3 लोगों के लिए बनाना है तो क्वांटिटी को आप डबल कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप गाजर को अच्छे से छील लीजिए बढ़िया तरीके से और उसके बाद आप इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट करेंगे, लेकिन अभी हम बाद में करेंगे।
अब यहाँ पर आपने लेना है खीरा। ये भी अगर सीजनल है, अगर सीज़न में आपको अवेलेबल है तो लीजिएगा, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं। नहीं तो आप जो है इसको कैसे बना सकते हैं मैं वीडियो के एंड में आपको बताऊंगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने खीरे को लिया है। खीरे को अच्छे से धुलकर साफ़ करके इसको छील लीजिएगा। छीलने के बाद इसके अगर बीज जो हैं वो पके हुए हैं तो उन्हें रिमूव करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि जिन लोगों को भी पथरी की समस्या होती है उनको बीज डाइजेस्ट नहीं होते हैं। तो ऐसे में आप करेले के बीज भी निकाल दीजिएगा और साथ में खीरे के बीज को भी रिमूव कर दीजिएगा। तो आप देख सकते हैं सामने के सारे पीसेस से मैंने जो है खीरे के बीजों को अलग कर दिया है बढ़िया तरीके से। अब आपने क्या यूज़ करना है चलिए आपको बताते हैं। बहुत गज़ब के फ़ायदे देती हैं सारी चीज़ें आपको। तो यहाँ पर जो अगली चीज़ आपने इस्तेमाल करनी है वो है चुकंदर। आँखों की रोशनी बढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है, साथ ही साथ आपको बहुत ज़्यादा मदद करता है शरीर में खून बनाने के लिए। लीवर को, किडनी को डिटॉक्स करने में काफ़ी मदद करता है, चेहरे पर ग्लो लेकर के आता है और साथ ही साथ आपकी आंखों की रोशनी को भी बढ़ाता है। अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपके शरीर में खून ख़राब भी नहीं होता और खून की कमी भी नहीं होती। तो यहाँ पर एक बड़ा पीस आप चुकंदर का इस्तेमाल करेंगे, चाहे तो आधा चुकंदर भी इस्तेमाल कर सकते हैं और चाहे तो पूरा एक चुकंदर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर गाजर ली है तो इसीलिए मैंने सिर्फ एक पीस लिया है, अदरवाइज़ आपके पास गाजर ना हो तो आप पूरा एक चुकंदर यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास करेला ना हो तो कोई बात नहीं, उस सीज़न में जो भी ऐसी चीज़ है जो कि कड़वी है, अवेलेबल है, आप वो वहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि सर्दियों में आंवले का सीज़न आता है तो आप इसमें आंवला भी ऐड कर सकते हैं। आंवला भी आपको बहुत गज़ब के फ़ायदे देगा। तो यहाँ पर आपने अब क्या करना है, एक मिक्सी का जार लेना है और इन सारी चीज़ों को आपने इसके अंदर डाल देना है, यानी कि ट्रांसफ़र कर देना है। अब यहाँ पर आपने जो है थोड़ा सा जीरा डालना है, मतलब लगभग लगभग एक चौथाई चम्मच, इससे ज़्यादा नहीं डालेंगे। जीरा जो है शरीर से एक्स्ट्रा वाटर को कम करता है, बॉडी को डिटॉक्स करता है, नसों को खोलने का काम करता है और ये जो है डायबिटीज़ के रोगियों के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद रहता है। अगर आप डायबिटीज़ से बचना चाहते हैं या डायबिटीज़ को कंट्रोल करना चाहते हैं तो आज का ये घरेलू नुस्खा आपके बहुत काम आएगा। अगर आपके शरीर में खून की कमी है तो भी ये आपको बहुत फ़ायदा देगा। अगर आपके जोड़ों में दर्द रहता है तो भी आपके शरीर के लिए बेहद फ़ायदेमंद है। तो यहाँ पर आपने पानी बिल्कुल नहीं डालना है, इसको बस ऐसे ही ढक्कन लगा करके पीस लीजिए। तो ये देखिए मैंने इसको बिल्कुल अच्छे से पीस करके तैयार कर लिया है। अब इसे एक कटोरी में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये बहुत ही बढ़िया आपकी स्वादिष्ट एकदम चटनी बन करके तैयार हो गई है, जिसमें हम हल्का सा काला नमक ऐड करेंगे और इसी के साथ अब हम यहाँ पर डालेंगे थोड़ा सा नींबू का रस। ये आपने अपने खाने के साथ शामिल करनी है। आप किसी भी समय इसको शामिल कर सकते हैं, चाहे तो रात में भी ले सकते हैं, सुबह में भी ले सकते हैं, दोपहर में भी ले सकते हैं। बट सबसे बढ़िया मुझे रहता है कि आप इसे लंच में ऐड करें अगर अपने, तो आपको कभी भी खून की कमी नहीं होगी, आँखों की रोशनी कमज़ोर नहीं होगी, इनडाइजेशन की प्रॉब्लम जिन लोगों को रहती है, गैस एसिडिटी बहुत ज़्यादा बनती है, उनको ये समस्या बिल्कुल नहीं होगी।
अगर यूं ही हम किसी से कहें ना कि वो करेला खा लें तो वो नहीं खाएंगे। अगर यूं ही हम किसी से कहें कि आप चुकंदर खाइए, गाजर खाइए, वो नहीं खाएंगे। तो आप इस तरीके से चटनी बनाकर ज़रूर दीजिएगा, वो ज़रूर खाएंगे। अगर आपको लगता है कि आपके बच्चे या घर के मेंबर्स जो हैं वो इसको जो है नमका पसंद नहीं करते हैं, नमक डाला है जैसे मैंने, तो आप इसमें थोड़ी सी धागा मिश्री भी ऐड कर सकते हैं ताकि खाने में इसका टेस्ट बढ़ जाए और सभी लोग ईजीली खा लें। अब मान लीजिए सब लोग मना कर रहे हैं, इसको खाते ही नहीं है, तो एक ऑप्शन और भी है कि आप इसे जो है जो भी सब्ज़ी बना रही हैं ना उसमें इसको ऐड ऑन कर दीजिए। इससे थोड़ा बहुत सब्ज़ी का टेस्ट ऊपर नीचे हो जाएगा, लेकिन इसके फ़ायदे आपको मिलेंगे और ईजीली सब लोग इसे खा भी लेंगे। अगर आपके घर में जो है इस तरीके से भी नहीं खाना पसंद कर रहे हैं तो कोई बात नहीं, आप इसको जो है इस तरीके से पेस्ट बना करके यूज़ कर लीजिए। उसके बाद क्या कीजिएगा, आप इसमें एक गिलास या डेढ़ गिलास पानी ऐड कीजिएगा। पानी ऐड करने के बाद आप जो है इसको अच्छे से छान लीजिएगा, कपड़छन कर लीजिएगा और इसका जूस निकाल लीजिएगा। उसमें हल्का सा काला नमक डाल करके या फिर जीरा पाउडर डाल करके आप कंज्यूम कर लीजिएगा या किसी को भी कंज्यूम करा दीजिएगा, वो लोग ईजिली इसको कंज्यूम कर लेंगे और इसके बहुत गज़ब के फ़ायदे उनको मिलेंगे। आपके शरीर को गज़ब के फ़ायदे देता है, आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। मात्र एक हफ्ता भी अगर आपने इसको जो है खा लिया, अपनी डाइट में शामिल कर लिया, तो इसके फ़ायदे जो हैं आपको ज़रूर देखने के लिए मिलेंगे। जो लोग अक्सर परेशान रहते हैं कि स्किन में ग्लो नहीं आता, तो ये स्किन में ग्लो लेकर के आता है। बाल झड़ने से परेशान है तो आपके बालों को झड़ने से भी रोकता है। आप इसे बच्चों की डाइट में भी ज़रूर शामिल कीजिएगा क्योंकि ये उनको भी बहुत फ़ायदा करता है। अगर बच्चों की आंखें कमज़ोर होने लगी हैं या फिर अगर आपको ऐसा लगता है कि बच्चों की स्किन ख़राब होने लगी है तो आप इसको जो है उन्हें ज़रूर दीजिएगा, इससे उनको बहुत बेनिफिट्स मिलेंगे। बच्चों को हीमोग्लोबिन की कमी अक्सर हो जाती है तो हीमोग्लोबिन की कमी उनके शरीर में नहीं होगी, खून की कमी नहीं होगी, उनको भूख भी अच्छी लगेगी। तो आप इन्हें जो है एक दो चम्मच की मात्रा में बच्चों को ज़रूर दीजिएगा, बच्चों की डाइट में ज़रूर शामिल कीजिएगा। घर में अगर कोई बुज़ुर्ग हैं तो उन्हें भी ज़रूर दीजिएगा, उन्हें भी इसके बहुत गज़ब के फ़ायदे मिलेंगे। यानी कि सभी एज के लोगों के लिए बहुत अच्छा है, बस प्रेग्नेंट लेडीज़ को नहीं लेना है या फिर आप किसी गंभीर बीमारी से परेशान हैं तो डॉक्टर की सलाह के साथ लें। ये बहुत गज़ब की चीज़ है, आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो, पसंद आया हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। तो stay healthy, stay happy, bye bye.